जय हिंद। आइए आज हम लोग एक नए चैप्टर और एक नए टॉपिक को हम लोग आज से स्टार्ट करेंगे। और जैसा आप लोगों ने टाइटल में देख लिया, वह टॉपिक है Ceteral Vigilance Commission. देखो, सेंट्रल तो का हिंदी सभी को मालूम है, केंद्रीय, ठीक है, मतलब एक केंद्र के सरकार पर यूनियन लेवल पे। विजिलेंस का हिंदी होता है जागरूक, ठीक है। लेकिन कई बार आप लोग सुने होंगे, अरे देखो यहाँ विजिलेंस डिपार्टमेंट का छापा पड़ा है, ठीक है। विजिलेंस डिपार्टमेंट के छापा पड़ता है किससे संबंधित, तो करप्शन वगैरह से संबंधित, ठीक है। और कमीशन का मतलब आयोग, ठीक है। तो एक चीज कह सकते हैं ना कि कहीं भी, ठीक है, कहीं भी कोई व्यक्ति, कोई अथॉरिटी, जो ऑफिसर्स वगैरह होते हैं केंद्र सरकार की, क्योंकि यह Ceteral Vigilance Commission है तो वो केंद्र सरकार की हम बात करेंगे, कोई केंद्रीय डिपार्टमेंट। देखो कई बार जो है अपना माइन्यूटली लेवल पे आप लोगों को देखते हुए, चाहे कोई पासपोर्ट बनाना हो या फिर कह सकते हैं कि ड्राइविंग लाइसेंस बनाने हो या राशन कार्ड, कोई भी चीज़, नॉर्मल चीज़, हम डे टू डे लाइफ में बहुत सारे ऐसे जो है ना कि हम अपने ज़रूरत की चीज़ों को जो है सरकार के गवर्नमेंट या डिपार्टमेंट से या ऑफिस से जो लोकल लेवल पे होता है उसे हमें कह सकते हैं कि मतलब निपटना होता है, उनसे जो है हमें कह सकते हैं लाभ प्राप्त करना होता है। इस परिस्थिति में हालांकि उन्हें जो है सरकार के द्वारा सैलरी प्रोवाइड कराई जाती है, फिर भी वो लोग कह सकते हैं ना कि कुछ एक्स्ट्रा डिमांड करते हैं। और पीपल भी अपने कह सकते हैं कि कार्य जल्दी हो जाए, बिना कह सकते हैं कि गए हुए कोई सोर्स लगा के, कोई इनडायरेक्टली जो है किसी का कोई पहुंच रहता है तो फ़ोन के माध्यम से या जो भी हो, या पैसा को मतलब पैसे वैसे दे के जो है वो अपना काम निकालने के चक्कर में रहते हैं। तो दोनों तरफ से जैसे करप्शन होता है, ठीक है। तो ऐसे करप्शन तो ये माइन्यूटली लेवल पे, छोटे लेवल पे, छोटे स्तर पर जिसमें कि हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार या दस हज़ार की बातें होती हैं। लेकिन लार्ज स्केल में भी बहुत सारे ऐसे होते हैं जिसमें कि करोड़ों और अरबों रुपया का घपला होता है। कोई हाईवे बन रहा है, कोई पुल बन रहा है, ठीक है, और कोई देखते कोई ब्रिज अभी बन ही रहा है, एक तरफ से बनता है, दूसरी तरफ से उद्घाटन होने से पहले ध्वस्त हो जाता है। कई बार आप ऐसे इंसिडेंट और बहुत लार्ज स्केल पे जो है, जैसे आप लोग टू जी स्पेक्ट्रम, बहुत सारे ऐसे जो है घोटाले आप लोग जो है सुनते रहते हैं। हालांकि प्रेजेंट गवर्नमेंट में अभी तो कोई सुनने को नहीं मिला है, लेकिन फिर भी एक प्रकार से इस डिपार्टमेंट और इस कमीशन का कार्य ही यही है कि आप जागरूक रहें, विजिलेंट रहें और कहीं भी कोई करप्शन, कोई घुसखोरी, जमाखोरी हो, उस परिस्थिति में आप जो है छापा मार सकते हैं, उसकी मॉनिटरिंग कर सकते हैं, ठीक है। या फिर कोई भी व्यक्ति, कोई एक जागरूक सिटीजन, कोई भी एक अवेयर सिटीजन आपको कोई कंप्लेन भी दे सकता है। तो उस परिस्थिति में जैसे अगर हमें पता चला है कि इस, इस प्रोजेक्ट में इतना घपला हो रहा है या यहाँ पर करप्शन बहुत अधिक हो रहा है, उस परिस्थिति में हम किसे कंप्लेन करें, is that clear? तो उस परिस्थिति में हम Ceteral Vigilance Commission में जो है अपना कंप्लेन लिखकर वहाँ दायर करते हैं। तो ये Ceteral Vigilance Commission है क्या, इसकी स्थापना किस लिए किया गया था, कब किया गया था, यह कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है या स्टैट्यूटरी बॉडी है, इन तमाम चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। इसके नेक्स्ट क्लास में या नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आखिर इनका जो चेयरमैन है और मेंबर है Ceteral Vigilance Commission के, इनकी अपॉइंटमेंट और रिमूवल कैसे होती है, फिर इनके फंक्शंस क्या-क्या हैं, ये किस प्रकार से कार्य करते हैं, ठीक है, इन तमाम चीज़ों को हम एक एक करके पढ़ेंगे। अभी हम लोग जान लेते हैं कि Ceteral Vigilance Commission है क्या, ठीक है। तो सबसे पहले जान लेते हैं यह एक एजेंसी है टू प्रिवेंट करप्शन। देखो, अब पहले लाइन में ही आप समझ गए होंगे कि यह एक ऐसी संस्था है, ऐसी एजेंसी है, ऐसी इंस्टीट्यूशन है जो कि करप्शन, ठीक है, घुसखोरी जमाखोरी को प्रिवेंट करने के लिए बनाया गया है, ठीक है, ताकि कहीं भी देखो करप्शन होता है तो at the end of the day जो है कॉमन पीपल, जो कॉमन मास होता है, जो सिटीजन होता है, वही सफर करता है, ठीक है, नुकसान उसी का होता है। तो ऐसे कोई करप्शन या सेंट्रल गवर्नमेंट के है, Central Vigilance Commission, State Vigilance Commission होती है, फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी होती है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट के अथॉरिटी इंस्टीट्यूशन के अंदर कोई ऐसे करप्शन ना हो, इसके लिए जो है, इसे प्रिवेंट करने के लिए जो है, ठीक है, Ceteral Vigilance Commission का गठन किया गया था इन 1964, 1964 में। देखो, कई बार प्रीलिम्स के क्वेश्चन जब आप सॉल्व कर रहे होते हैं तो आप देखोगे कि Ceteral Vigilance Commission से क्वेश्चंस पूछे गए हैं UPSC के प्रारंभिक परीक्षा में, और वह यह पूछा जाता है कि यह किस कमेटी के रिकमेंडेशन, या इन कमेटी का नाम आप याद रखना, रिकमेंडेड बाय संथानाम कमेटी, ठीक है, Santhanam committee on prevention of corruption in 1962 to 64। ये, ये इनका कमेटी जो है संथानाम कमेटी, कभी पूछ देगा कि ये कमेटी किससे रिलेटेड है, तो सेंट्रल विजिलेंस कमेटी से रिलेटेड। फिर कभी-कभी क्वेश्चन यह पूछ दिए जाते हैं whether it is, it is a constitutional body और स्टैट्यूटरी बॉडी, तो इसमें जो है कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं। तो यह संथानाम कमेटी के रिकमेंडेशन के उपरांत 1964 में इसकी स्थापना की गई थी। Is that clear? और ओरिजिनली मतलब जब यह बनाया गया था, ठीक है, Ceteral Vigilance Commission CVC, ठीक है, तो it is neither a constitutional body nor a statutory body. मतलब जब शुरुआत में 64 में जब इसकी स्थापना की गई, इसकी स्टैब्लिशमेंट की गई, तो यह ना ही कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी था और ना ही स्टैट्यूटरी बॉडी था, ठीक है। लेकिन इन 2003, 2003 में, ठीक है, 2003 में जो है पार्लियामेंट बाय लॉ एक फिर से कह सकते हैं कि इसमें संशोधन करती है, वह है conferring statutory status to CVC. इसे जो है स्टैट्यूटरी स्टेटस प्रोवाइड करा दिया जाता है, मतलब सीवीसी को एक स्टैट्यूटरी स्टेटस दे दिया जाता है। कब? 2003 में। तो अगर, अब अगर कोई क्वेश्चन पूछे कि whether CVC is a कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी और स्टैट्यूटरी, तो अब हम लोग कह सकते हैं नहीं, सीवीसी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है 2003 के बाद से। अगर ओरिजिनली लगा दिया जाए तो it is neither constitutional nor statutory body. Originally या ना ही कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी था और ना ही स्टैट्यूटरी बॉडी था, लेकिन 2003 में पार्लियामेंट के एक्ट के द्वारा इसे स्टैट्यूटरी बॉडी का स्टेटस प्रदान कर दिया गया। आगे है 2004 में गवर्नमेंट ऑथराइज द सीवीसी। 2004 में गवर्नमेंट जो है सीवीसी को, Centeral Vigilance Commission का शॉर्ट फॉर्म है सीवीसी हम लोग कहते हैं इसको, इसे जो है एक और पावर, इसको और अथॉरिटी, इसे और टिथ प्रोवाइड कराया गया, जिसमें है कि डेजिग्नेटेड एजेंसी का नाम दिया गया। डेजिग्नेटेड एजेंसी कहने का मतलब है कि to receive written complaint for disclosure of any allegation of corruption और मिसयूज ऑफ ऑफिस। देखो, कहने का मतलब है 2004 के बाद से इसे एज ए डेजिग्नेटेड एजेंसी की मान्यता प्राप्त की गई और इसके साथ साथ यह अधिकार दिया गया कि यह अब कोई रिटर्न कंप्लेन, कोई भी एक व्यक्ति अगर उसे लगता है, ठीक है, जो विसल ब्लोअर होते हैं ना, वो उसे लगता है डिपार्टमेंट के अंदर वाला ही व्यक्ति होता है, वो ईमानदार होता है और देखता है सब आरे, हमारे सीनियर ऑफिसर या जूनियर ऑफिसर घूस ले, जूनियर तो नहीं सीनियर ही, जूनियर रहेगा तो उसको डांट फटकार के उसे रोक लेगा, ठीक है, अगर सीनियर के पास अथॉरिटी रहे। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि जूनियर अधिकारी होता है, they work with full of their honesty, ठीक है, वो ईमानदार व्यक्ति होते हैं, सीधे सरल होते हैं, तो कोई देखता है अगर सीनियर मतलब कहीं घूस घपला कर रहा है तो वो पत्र किसे लिखेगा, तो वह सीवीसी को लिखता है, तो उसी वीसी को जो है वह कंप्लेन कर सकता है रिटर्न में for disclosure of any allegation of corruption, ठीक है, कोई भी करप्शन के एलिगेशन का डिस्क्लोजर करने में और मिसयूज, और अगर कोई भी व्यक्ति को, कोई भी अवेयर सिटीजन को लगता है कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी फलाना ऑफिसर जो है अपने ऑफिस का पावर का मिसयूज कर रहा है और डायरेक्टली और इनडायरेक्टली वह किसी भी करप्शन में इंडल्ज है, इन that case जो है कोई भी व्यक्ति इन्हें रिटर्न कंप्लेन भेज सकता और साथ साथ रिकमेंड अप्रोप्रिएट एक्शन। फिर सीवीसी जो है क्या अप्रोप्रिएट एक्शन होनी चाहिए इस ऐसे करप्शन से निपटने के लिए या ऐसे करप्शन जिस पे लग रहे हैं उसके ऊपर उसके वो कह सकते हैं किस प्रकार से उसे पनिश करना चाहिए, इन तमाम चीज़ों को जो है फिर सीवीसी रिकमेंड करती है। आगे है सीवीसी जो है एपेक्स विजिलेंस, यह एक प्रकार से प्रमुख विजिलेंस जो है कमीशन है, ठीक है, एक प्रकार से कह सकते हैं कि पूरे के पूरे सेंटर लेवल पे, ठीक है। तो apex vigilance institution free of control from any executive authority, और यह पूरे के पूरे भारत सरकार या केंद्र सरकार के किसी भी अथॉरिटी के अंतर्गत नहीं आता, यह फ्री है। अगर फ्री नहीं रहेगा, मान लो किसी हम सेंट्रल गवर्नमेंट की मिनिस्ट्री वगैरह के अंदर डाल देते हैं, अगर कोई मिनिस्ट्री के अंडर डाले तो फिर वो सरकार के अंडर में आ जाएगी, तो ये फ्री और फेयर काम नहीं करेगी, फिर सरकार के दबाव में काम करेगी। लेकिन क्योंकि यह करप्शन को डिस्क्लोज करता है तो इसलिए इसे मुक्त होना और फ्री होना आवश्यक है, अदरवाइज यह स्वतंत्र रूप से जो है कार्य नहीं कर पाएगी। तो इसीलिए इसे किसी भी गवर्नमेंट के एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी के अंदर नहीं रखा गया है। ठीक है, monitoring all vigilance activity under the central government. और ये पूरे के पूरे सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी डिपार्टमेंट वगैरह होते हैं, जितने भी ऑफिसेस अथॉरिटी वगैरह होते हैं, उसमें जो है करप्शन से संबंधित पूरे के पूरे की कहीं कोई करप्शन हो रहा हो या करप्शन होने वाला हो या किस प्रकार से करप्शन को रिड्यूस किया जाए, इन तमाम चीज़ों की यह मॉनिटरिंग करते हैं। एक प्रकार से विजिलेंस, विजिलेंस का मतलब ही होता है जागरूक रखना और एक प्रकार से देखभाल करना कि कहीं कोई घपलाबाजी तो नहीं हो रहा है। ठीक है, और आगे है advising various authorities in central government organisation. देखो हर एक डिपार्टमेंट में, ठीक है, हर एक डिपार्टमेंट गवर्नमेंट के है, उसमें एक विजिलेंस ऑफिसर की नियुक्ति की जाती है, ठीक है, ताकि वह देखें कि मेरे डिपार्टमेंट में कहीं कोई जो है घुसखोरी या फिर पावर का मिसयूज नहीं हो रहा हो। तो वो यही कह सकते हैं कि इनके द्वारा, इस एपेक्स बॉडी के द्वारा, सीवीसी के द्वारा जो है एडवाइस का भी काम किया जाता है, सलाह मशवरा भी दिए जाते हैं किस परिस्थितियों में कि जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशन है वह किस प्रकार से प्लानिंग करें कोई भी प्रोजेक्ट का, किस प्रकार से उन्हें योजना बनाना चाहिए और किस प्रकार से उसे एक्सक्यूट करना चाहिए और किस प्रकार से उसे रिव्यू करना चाहिए, ताकि हम योजना बनाते वक्त इस प्रकार से बनाएँ ताकि भविष्य में कोई भी करप्शन की संभावना ना रहे। और कोई भी चीज़ को जब हम एक्सक्यूट करें, कोई भी हम जब अपने प्लान बना लिया, अगर हम उसका जब क्रियान्वयन कर रहे हों, उसे जब इम्प्लीमेंट कर रहे हों, तो इस प्रकार से उसे इम्प्लीमेंट करें ताकि उसमें कहीं भी जो है ऐसा लूप होल्स ना छोड़ें जिसमें कि करप्शन के चांसेस बढ़ सकते हैं। और साथ-साथ हम बार-बार बीच-बीच में कोई भी प्रोजेक्ट और प्लान को जिसे हम एक्सक्यूट कर रहे हों, जिसका इम्प्लीमेंटेशन कर रहे हों, उसे बीच-बीच में हमें उसकी रिव्यू करते रहना चाहिए। ठीक है, एंड आगे है रिफॉर्मिंग द विजिलेंस वर्क, और जितने भी विजिलेंस के कार्य हैं उसमें भी यह रिफॉर्म का काम करती है। तो ये पूरे के पूरे हो गए कि Centeral Vigilance Commission क्या था, ठीक है, और मुख्यतः यह जो है कब इसकी स्थापना हुई थी, इसके प्रमुख कार्य क्या है, और यह एक अब जो है 2003 के बाद स्टैट्यूटरी बॉडी है। Originally it was neither a statutory body nor a constitutional body. Is that clear?
सो दैट्स ऑल. अब हम इसके नेक्स्ट वीडियो में यह जानने का प्रयास करेंगे कि इसके चेयरमैन और इसके मेंबर की नियुक्ति, अपॉइंटमेंट किस प्रकार से की जाती है, किन किन ग्राउंड पे इन्हें रिमूव किया जाता है, जा सकता है, और सीबीसी का जो है एक प्रकार से किन किन जो है एक प्रकार से कह सकते हैं कि आ, इनके क्या क्या कार्य होते हैं, क्या क्या फंक्शंस होते हैं, क्या क्या रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी होते हैं, किस प्रकार से यह कार्य करती है, इन तमाम चीज़ों के बारे में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। So that's all. And if you are the first time on my channel, then like it, share it as well as subscribe it. Also press the bell icon. And if there were any queries, comments, suggestion, advice, you may comment in the comment box. Thank you once again. Have a great day.